नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
प्रभाग 22 आदर्श नगर जागृत हनुमान मंदिर एवं जागृत शनि मंदिर में संत श्री गजानन महाराज एवं भोलानाथ शंकर भगवान मंदिर में नंदी एवं शिवलिंग मूर्ति की अभिषेक करके स्थापना की गई। इस मंगलमय अवसर पर मंदिर पंच कमेटी ने भव्य शोभा यात्रा का आयोजन किया। सभी परिसर वासियों ने फूलों एवं रंगोली की सजावट करके शोभा यात्रा की शोभा बढ़ाई। इस अवसर पर हजारों गजानन महाराज प्रेमियों ने महाराज की पूजा अर्चना की। इस अवसर पर प्रमोद खोटके, नगर सेवक ज्ञानेश्वर नाना झोड़े, अतुल ढोबले, राजेश घीवदोनडे, रूपचंद झाड़े, जगजीत सिंह रेणु, नारायण राव टाले, नरेश धोसेवान, रवि धोसेवान, महेश गजानन घावाघावे, राहुल पवार, राहुल टेंगसे, नरेश सूर्यवंशी, प्रवीण गिरीपुंजे, रवि सूर्यवंशी, मंगेश गिरीपुंजे, राजेंद्र दफरे, राजेंद्र क्षीरसागर, रूपचंद झाड़े, नागोराव हटवार, विष्णु भोले, राजू महाकालकर, राजेश लाखे, राजू सरोदे, बाल्या पवार, पांडु गाडे, अश्विन भारद्वाज, अमित पवार, रवि गिरी, स्वप्निल खोड़े, सचिन तिड़के, भूषण वंजारी, अनिल मतकार, मोंटू धोसेवान, ओम घटोले, अनिल कावले, पंकज कावले, अक्षय भाकरे, अश्विन नरुले, गणेश चारडे, राजू भोयर, विनायक बदले, सारंग अड़सठ, मिलन बड़े, प्रवीण शिलारे, प्रशांत हारोड़े, मंगेश झोड़े आदि भक्तगण उपस्थित थे। महामेट्रो ने शुरुआत से ही अनोखा निर्माण कार्य करते हुए Nagpur शहर के विकास में अमूल्य योगदान दिया है, जिनमें वर्धा मार्ग पर double decker flyover, balance cantilever, Sitabuldi में इंटरचेंज मेट्रो स्टेशन व zero mile freedom park metro station का समावेश है। विभिन्न जगहों पर आधुनिक निर्माण कार्य कर शहर को कई नई पहचान महामेट्रो ने दी है। इनमें और बढ़ोतरी करते हुए कामठी मार्ग पर गड्डी गोदाम गुरुद्वारा पर चार मंजिला पुल तैयार करने के लिए विशालकाय लोहे का स्ट्रक्चर तैयार किया गया है और शीघ्र ही गुरुद्वारे के निकट ये लोहे का स्ट्रक्चर बिठाने का कार्य शुरू किया जाएगा। महत्वपूर्ण यह है कि भारी भरकम लोहे का स्ट्रक्चर बुट्टीबोरी एमआईडीसी में तैयार किया गया है और सड़क मार्ग से बुट्टीबोरी से गड्डी गोदाम तक ट्रेलर की सहायता से लाया जा रहा है। ये स्ट्रक्चर प्रथमतः बुट्टीबोरी यहाँ खड़ा किया गया है और यहाँ का कार्य पूर्ण होने के पश्चात इस स्ट्रक्चर को डिसमेंटल कर सड़क से गड्डी गोदाम लाया जा रहा है। लोहे का स्ट्रक्चर बुट्टीबोरी में खड़ा करने के दौरान 250 टन क्षमता की दो क्रेन का उपयोग किया जा रहा है। बहुजन रिपब्लिकन सोशलिस्ट पार्टी की ओर से इंदौरा मैदान में आजादी के 75 वर्ष में बहुजनों का हाल विषय को लेकर बीआरएसपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश माने की अध्यक्षता में सभा का आयोजन किया गया। इस अवसर पर बीआरएसपी के समर्थन में एक ऑडियो का विमोचन किया गया। इस अवसर पर शब्बीर अहमद ने भी अपनी बात रखी। कार्यक्रम के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश माने ने कहा कि सरकार का लेखा जोखा करने का समय आ गया है। समाज को जागरूक करने के लिए इन सभा का आयोजन किया गया है। राजनीति के अलावा समाज जागृति करना हमारा काम है। बहुजन समाज के महापुरुषों के आंदोलन को समाज के सामने समय समय पर लाकर समाज को सचेत करते रहना हमारा काम है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर प्रहार करते हुए कहा कि भाजपा ने अपना असली चेहरा दिखाना शुरू किया है, जिससे समाज को सचेत रहना होगा। हमने संघ परिवार का मुकाबला करने का रास्ता अपनाया है, इसलिए महाविकास आघाड़ी का सहयोग किया था। सभा में मंच पर विदर्भ प्रदेश अध्यक्ष विशेष फुटाणे, महासचिव रमेश पाटिल, पंजाबराव मेश्राम, शहर अध्यक्ष शरद वंजारी, विश्रांति झामरे, पूनम घोनमोड़े, जिलाध्यक्ष डॉक्टर विनोद रंगारी, आशीर्वाद कापसे आदि के साथ ही अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। दो दिवसीय खंडाल माता वार्षिक उत्सव का आयोजन महाराष्ट्र बंग परिवार द्वारा 18 और 19 दिसंबर को संत नगरी शेगांव में किया गया था। महोत्सव के पहले सत्र में महोत्सव का उद्घाटन और सत्कार समारोह आयोजित किया गया। कार्यक्रम के उद्घाटक के रूप में मुकुंद दास बंग कार्यक्रम के अध्यक्ष के स्थान पर उपस्थित थे। इसके अलावा श्री खांडाल माताजी अखिल भारतीय परमार्थ ट्रस्ट के पूर्व कोषाध्यक्ष महेश बंग मुंडवा, मनोज बंग, रामनिवास बंग, रामानुज बंग, गोपीकिशन बंग, गुलाबचंद बंग, डॉक्टर सत्यनारायण बंग, भंवरलाल बंग, डॉक्टर रमेश चंद्र डांगरा, सुनील सोमानी, नरेश मल, डॉक्टर आनंद राठी, प्रदीप भूतड़ा आदि मान्यवर मंच पर उपस्थित थे। इस दो दिवसीय महोत्सव के सफल आयोजन में महत्वपूर्ण भूमिका हिंगना Nagpur के महेश बंग ने निभाई। अध्यक्षीय स्थान पर बोलते हुए मुंडवा से पधारे हुए महेश बंग ने कहा कि कुलदेवता के उत्सव के माध्यम से संपूर्ण देश के बंग परिवार को एक संग रहना चाहिए एवं माता के वार्षिकोत्सव के माध्यम से हमारे लोग हमारी भाषा का संवर्धन करके अपनी संस्कृति बचाने का कार्य इस माध्यम से करने का आह्वान किया गया। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति के ट्रस्टी विलास गजघाटे ने कहा कि बौद्ध अनुयायियों का ऊर्जा स्थल कहलाने वाली दीक्षाभूमि का सौंदर्यीकरण तथा विस्तार के प्रति सरकार की भूमिका उदासीन है। साल 2015 में तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने 22 अक्टूबर को धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस समारोह में दीक्षाभूमि के सौंदर्यीकरण व विस्तार के लिए 350 करोड़ रुपए निधि देने की घोषणा की थी, लेकिन छह साल बाद भी फूटी कौड़ी तक नहीं मिली। उसी के साथ कोराडी मंदिर और ताजाबाद दरगाह परिसर के लिए निधि की घोषणा की गई थी। इन दोनों धार्मिक स्थलों के विकास कार्य अंतिम चरण में पहुंच गए हैं। सरकारों के सौतेले व्यवहार से बौद्ध अनुयायियों में असंतोष और आक्रोश है। दीक्षाभूमि परिसर स्थित समिति के नवनिर्मित कार्यालय में विलास गजघाटे ने एक पत्रकार वार्ता में यह आरोप लगाया। उन्होंने बताया कि तत्कालीन मुख्यमंत्री द्वारा 10 नवंबर 2015 को नोएडा के डिजाइन एसोसिएट जय काकिटकर ने Nagpur सुधार प्रन्यास कार्यालय में अधिकारी व समिति पदाधिकारियों के सामने परियोजना का प्रस्तुतिकरण किया।
मुख्यमंत्री के शासकीय निवास रामगिरी में पुनः प्रस्तुतिकरण किया गया। 27 मार्च 2018 को तत्कालीन मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में शिखर समिति की बैठक में 100 करोड़ रुपए की पहली किस्त मंजूर की गई। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन और रचना मेघ स्पर्श सोसाइटी द्वारा संयुक्त रूप से स्वच्छता अभियान एवं वृक्षारोपण का आयोजन किया गया। परिसर और सोसाइटी के पीछे का परिसर स्वच्छ किया गया। जनरल बिपिन रावत के कार्यों का रेखांकन करके उनको याद किया गया। साथ ही भारतीय सेना के वीरों की तस्वीर पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। साथ ही साथ सोसाइटी के परिसर में कडूनीम के 12 फुट के वृक्ष लगाए गए और कचरा साफ सफाई की गई। इस कार्यक्रम में प्रकाश भोयर स्थायी समिति अध्यक्ष, नगर सेवक किशोर वानखेड़े, नगर सेविका मीनाक्षी तेलगोटे, गोपाल बोहरे की ओर से सोसाइटी के निवासियों के साथ वृक्षारोपण किया गया। इस कार्यक्रम में सोसाइटी के निवासियों को स्वच्छता पर संदीप मानकर ने मार्गदर्शन किया। सफाई के लिए एजी इंफ्रा प्रोजेक्ट के डॉक्टर समीर टोनपे और शशांक चौबे का सहयोग मिला। इस अवसर पर रचना मेघ स्पर्श के अध्यक्ष किशोर हेडाऊ और सचिव पूनम खापर्डे, संदेश शिंदे, संदीप मानकर, दिनेश करमचंदानी, साहिल मिश्रा, इंद्रजीत सिंह भोजवानी, अर्पित जयस, अमन कानोजे, राजेश मनोहर लाल सावड़िया, अनुराग बिसेन, भोला थोरी, अभिषेक धरणीधर, मोनिका मोटवानी, पंकज त्रिवेदी, विक्रम रेड्डी, नीलेश चौधरी, ज्योत्सना कुरेकर, नवनीत सिंह, स्वप्निल यरपुरे, राहुल छाबरा, राजाभाऊ ठकनाइक, विलास गायकवाड़, उमेश हेडाऊ आदि उपस्थित थे। राज्य विधानसभा के आगामी सत्र में हम एसटी कर्मचारियों के मुद्दों को विधान परिषद में उठाएंगे और उन्हें न्याय दिलाने का प्रयास करेंगे। यह आश्वासन भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महासचिव और नवनिर्वाचित विधायक चंद्रशेखर बावनकुले ने काटोल में एसटी कर्मचारियों के धरना स्थल को भेंट के दौरान दिया। बावनकुले ने काटोल में एसटी बस स्टैंड का दौरा किया और प्रदर्शनकारी कर्मचारियों का मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर भाजपा नेता चरण सिंह ठाकुर व अन्य मौजूद थे। प्रदर्शनकारियों की समस्याएं भी बावनकुले ने सुनी। इस दौरान एसटी हड़ताल के दौरान आत्महत्या करने वाले कर्मचारियों को श्रद्धांजलि दी गई। बावनकुले ने कहा कि मैं कर्मचारियों के सभी मुद्दों को विधान परिषद में भी ले जाऊंगा। इस मौके पर भाजपा के पदाधिकारी व कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। उत्तर भारत में पड़ रही कड़ाके की ठंड का असर अब विदर्भ के कई जिलों में पहुंच चुका है। मौसम विभाग ने Nagpur और अमरावती में शीतलहर की चेतावनी देते हुए ये शीतलहर अभी भी एक दिन और कायम रहने की बात कही है। Nagpur में शीतलहर के कारण न्यूनतम तापमान का पारा 5.1 डिग्री लुढ़क कर 7.8 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। एक दिन पूर्व Nagpur का न्यूनतम तापमान 12 डिग्री के आसपास नापा गया था। इसी प्रकार विदर्भ के गोंदिया और अमरावती जिले में भी न्यूनतम तापमान काफी ज्यादा गिरा है। अमरावती में न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस तथा गोंदिया में 8.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। Nagpur में पिछले दो दिनों से ही हल्की ठंड महसूस की जा रही थी, लेकिन रविवार की रात से ठंड का प्रकोप कुछ ज्यादा ही बढ़ गया है। सोमवार सुबह होते ही शीतलहर का प्रकोप देख अधिकांश लोग बिस्तर में ही सोते रहे, जबकि कामकाजी लोगों ने गर्म कपड़ों के सहारे खुद को संभाला और कार्यस्थल पर पहुंचे। रविवार रात से ही सर्द हवाओं का आगमन शहर में हो चुका था। सोमवार को सुबह से ही लोगों ने अलाव जलाकर ठंड से बचने की जुगत भिड़ाई थी।
ओमिक्रॉन वायरस के संभावित खतरे को देखते हुए पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत की प्रमुख उपस्थिति में संभागायुक्त कार्यालय के सभागार में वरिष्ठ अधिकारियों, सरकारी मेडिकल कॉलेजों के प्रमुख और मंडल टास्क फोर्स के प्रतिनिधियों की एक संयुक्त बैठक हुई। बैठक में डॉक्टर राउत ने कहा कि ओमिक्रॉन वायरस के खतरे को रोकने के लिए शिशु रोग विशेषज्ञों से मिलकर एक टास्क फोर्स का गठन किया जाना चाहिए और इस टास्क फोर्स के माध्यम से जिले के बाल रोग विशेषज्ञों को उपचार विधियों पर मार्गदर्शन और जानकारी प्रदान की जानी चाहिए। उन्होंने ये भी निर्देश दिए कि बच्चों का टीकाकरण शुरू होने के बाद टीकाकरण के लिए शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों को प्राथमिकता दी जाए। कोरोना की पृष्ठभूमि में जिले में आवश्यक दवाओं की आपूर्ति के साथ ही ऑक्सीजन, वेंटिलेटर आदि की भी समीक्षा की गई है। बैठक में संभागायुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, पुलिस आयुक्त मितेश कुमार, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, कलेक्टर आर विमला, जिला पुलिस अधीक्षक विजय मगर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, शासकीय मेडिकल कॉलेज के डीन डॉक्टर सुधीर गुप्ता, मेयो के डॉक्टर तायडे, उपनिदेशक स्वास्थ्य doctor Sanjay Jaiswal, task force के डॉक्टर मिलिंद भ्रुसुंडी और अन्य वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा व नगर सेविका प्रमिला मथरानी की निधि से जरीपटका में संगीता बिल्डिंग से हुंदरा जेसवानी के घर तक सीमेंट रोड का भूमि पूजन कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस भूमि पूजन कार्यक्रम में नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा ने अपने संबोधन में पाँच साल के कार्यकाल में हुए कार्य का उल्लेख जनता के सामने रखा और कहा कि आज सभी के सहयोग के कारण हम ये सभी काम करने में सफल हो पाए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि जरीपटका में हमने अनेक जटिल समस्याओं को दूर किया है। आगे भी सभी के सहयोग से जो काम बचे हुए हैं वह भी जल्द पूर्ण किए जाएंगे। इस कार्यक्रम में दादा प्रीतमानी, गुरुजी ध्रुव कुमार थावानी, डिम्पी बजाज, सोनू कृष्णानी, लक्ष्मण सावलानी, प्रेम मोटवानी, मोहन खानचंदानी, प्रताप हिरानी, राकेश मोटवानी, वार्ड अध्यक्ष मनीष दासवानी, वार्ड अध्यक्ष जगदीश वंजानी, गुलशन दात्रे, पूजा मोरियानी, सीमा मेश्राम, प्रीतम मथरानी, हर्षु अंबानी, किशोर केवल रामानी, संजय हेमराजानी, करण केवल रामानी, ओम सेवानी, जय सहजवानी, चिराग गोधानी, छोटू हरियाणी, मुरली कंजवानी, दीपक तेजवानी, पिंटू कृपलानी, पुरुषवाणी, गिरधर वाधवानी, हेमंत गोदवानी व क्षेत्र के अनेक महिलाएं व कार्यकर्ता उपस्थित थे। दिसंबर से पांडे लेआउट स्नेहनगर विट्ठल रुक्मिणी मंदिर में 18 महापुराणों की दिव्य श्रृंखला में श्री नारद महापुराण की दिव्य कथा प्रारंभ होने जा रही है। सुंदरकांड महिला मंडल, नगर विट्ठल रुक्मिणी मंदिर समिति, खामला शारदा माता मंदिर, हनुमान मंदिर समिति एवं गायत्री महिला मंडल के सहयोग से आयोजित की जा रही श्री नारद महापुराण की दिव्य कथा का रसापन व्यास आचार्य राजललन गोपाल महाराज कराएंगे। आयोजकों ने लाभ लेने की प्रार्थना भक्तों से की है।
विदर्भ हिंदी साहित्य सम्मेलन के उपक्रम साहित्यिक में बहारे गजल का सफल आयोजन किया गया। कार्यक्रम के अध्यक्ष हाजी जफर अली राही का स्वागत हेमलता मिश्र मानवी ने किया। कार्यक्रम का संचालन संयोजक आदेश जैन ने किया। बहारे गजल में रमेश मौंदेकर ने ऊंची उड़ान उसकी होती, हाफिज शेख नागपुरी ने बरसने वाली है बारिशें, मनिंद्र सरकार ने तबका तबका बिका हुआ है, जयप्रकाश सूर्यवंशी ने कम नहीं करते इबादत, हाजी जफर अली राही ने मैं तो गुम था ख्याले जाना में, गुलाम मोहम्मद खान आलम ने जिंदगी ने वो इम्तिहान लिए, डॉक्टर भोला सरवर ने सूखे हुए गुलाब अब क्या है, मोइन अख्तर ने बेमौसम बरसात नहीं अच्छी लगती, अकबर खैराबादी ने हुस्न की ऐसी मूरत हो तुम, आदेश जैन ने हम भूल गए रे हर बात आदि गजलों की प्रस्तुति से समा बांध दिया। माधुरी राउलकर, हेमलता मिश्र मानवी, शादाब अंजुम, भरत गौरकर ने एक से बढ़कर एक गजल पेश की। विजय मिश्र, अरविंद बेगड़े व अन्य ने उपस्थिति दर्ज कराई। संत गाड़गे बाबा स्मृति दिन मनाते हुए अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल हेती सुरला ने गाड़गे महाराज की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। गाड़गे बाबा का जन्म 23 फरवरी 1876 को महाराष्ट्र के अमरावती जिले के शेणगांव अंजनगांव में हुआ था। उनका बचपन का नाम डेबूजी झिंगरा जानोरकर था। उन्होंने महाराष्ट्र के कोने-कोने में अनेक धर्मशालाएं, गौशालाएं, विद्यालय, चिकित्सालय तथा छात्रावास का निर्माण कराया। मुस्लिम यूथ लीग के नए जनसंपर्क कार्यालय का उद्घाटन आजाद नगर मेन रोड नई बस्ती टेकानाका में महाराष्ट्र प्रदेशाध्यक्ष जनाब असलम खान मुल्ला व इकबाल अहमद अंसारी के हाथों किया गया। इस अवसर पर मुस्लिम यूथ लीग के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जुबैर खान ने बताया कि जनसंपर्क कार्यालय के माध्यम से सरकार की जन उपयोगी योजनाओं को क्षेत्र की आम जनता तक पहुंचाने का काम किया जाएगा व कार्यालय के माध्यम से ज्यादा से ज्यादा युवाओं को मुस्लिम यूथ लीग से जोड़कर संगठन को मजबूत किया जाएगा। इस अवसर पर मुख्य रूप से मुस्लिम यूथ लीग के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जुबैर खान, जनाब शेख सादिक, मोहम्मद जियाउद्दीन, बशीर खान फहमी, अजीज खान, खुर्शीद अंसारी, मोहम्मद इरशाद अंसारी, बख्तियार सुलेमान, तौसीफ कुरैशी, फिरोज खान, कार्यकारी सदस्य शहबाज खान, सलमान रजा खान, फरहान कुरैशी, राजू भाई, आजम खान, जुबैर अली व अन्य कार्यकर्ता व क्षेत्र के नागरिक उपस्थित थे। मोबाइल ऐप पर टाटा स्काई की अग्रणी OTT service Tata Sky Binge आपकी सभी समस्याओं का एकमात्र समाधान है। टाटा स्काई बिंज ऐप भारत के अग्रणी ओटीटी ऐप से सर्वश्रेष्ठ कंटेंट लेकर आ रहा है और उन्हें विभिन्न टैक्स के तहत श्रेणियों में बांटता है ताकि आपको सर्चिंग और कई ऐप से नेविगेशन में कम समय बिताना पड़े और आप अपनी पसंद का कंटेंट देखने में ज्यादा समय बिता सकें। बिंज ऐप उन लोगों के लिए अच्छा विकल्प है जो एंटरटेनमेंट का पर्सनलाइज्ड अनुभव चाहते हैं। इस पर एक सौ उनपचास रुपये और दो सौ निन्यानवे रुपये के दो प्लान उपलब्ध है। दो सौ निन्यानवे रुपये का प्लान एक टीवी स्क्रीन और तीन मोबाइल स्क्रीन पर 11 ओटीटी ऐप्स के कंटेंट का एक्सेस देता है। एक सौ उनपचास रुपये का मोबाइल ओनली प्लान तीन मोबाइल स्क्रीन पर नौ ओटीटी ऐप्स का एक्सेस देता है।
बिंज ऐप कई अतिरिक्त फीचर्स भी देता है, जैसे यूनिफाइड सर्च, सभी ओटीटी ऐप्स पर one sign on and payment, सभी डिवाइसेज पर कंटेंट स्क्रीनाइजेशन, कंटेंट तक आसानी से पहुंचने के लिए वीडियो ट्रेलर उपलब्ध है। मंडल द्वारा अनियमित और बिना टिकट यात्रियों पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से नियमित रूप से स्टेशनों एवं यात्री गाड़ियों पर निरंतर टिकट जांच अभियान चलाए जाते हैं। इन अभियानों में बिना टिकट अनियमित यात्रा एवं बिना माल बुक किए लगेज, धूम्रपान, बिना मास्क के मामले दर्ज कर रेलवे राजस्व में वृद्धि तथा यात्रा के दौरान नियमों की जानकारी रहे, जिससे सफर सुविधाजनक और आरामदेह बना रहे। इसी कड़ी में बिना टिकट नियमित टिकट लेकर रेल में सफर करने वाले यात्रियों पर अंकुश लगाने तथा लाखों रुपए अर्जित कर रेल राजस्व बढ़ाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान के लिए मंडल के सभा कक्ष में मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल Nagpur ने कुल 24 टिकट जांच कर्मियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया व सभी पुरस्कृत कर्मचारियों द्वारा किए गए सराहनीय कार्य हेतु उन्हें बधाई दी और सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने की अपील की। इस अवसर पर अशोक सूर्यवंशी एडीआरएम, जीवी जगताप एडीआरएम, विकास कुमार कश्यप वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक, अविनाश कुमार, आनंद साहा वाणिज्य प्रबंधक सहित अन्य वरिष्ठ चेकिंग स्टाफ मौजूद थे। मानव सेवा को समर्पित रक्तदान शिविर का अनूठा आयोजन भोला गणेश चौक स्थित जनसेवा झुनका भाकर केंद्र के समीप स्थित हनुमान मंदिर परिसर पर किया गया। कार्यक्रम में सक्करदरा व्यापारी संघ के अध्यक्ष सतीश चौधरी, कला मंच के संस्थापक नरेंद्र सतीजा, जीएस के ब्लड सेंटर के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर आशीष खंडेलवाल एवं जनसेवा के संचालक जगदीश चौधरी प्रमुख रूप से उपस्थित थे। अपने प्रस्ताविक में जगदीश चौधरी ने बताया कि पिछले 25 वर्षों से बिना किसी शासकीय अनुदान के अन्नपूर्णा सेवा का काम निरंतर जारी है। रजत जयंती के उपलक्ष्य में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया है। रक्तदाताओं को नरेंद्र सतीजा के हस्ते डोनर कार्ड, प्रशस्ति पत्र एवं स्मृति चिन्ह प्रदान कर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में अनिल मालोकर, पुष्पा चौधरी, राजू लोहितकर, पूरन जैस आदि की उपस्थिति रही। पाटनकर चौक स्थित बाल सुधार गृह में शिवसेना अल्पसंख्यक सेना और ग्लोबल इंटरनेशनल फाउंडेशन की ओर से बच्चों से मुलाकात का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर उनके लिए स्वल्पाहार की व्यवस्था कर वहां जन्मदिन सेलिब्रेशन किया गया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से मनीषा ठाकरे, अनिस चमड़िया, प्रतीक बहुगुणा, संतोष ठाकुर, विनोद कल्याणी, जिशान काजी, बंटी पांडेल, जय रामटेके आदि उपस्थित थे। वरिष्ठ नागरिकों ने लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल महालगी नगर के सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर के मार्गदर्शन में ज्येष्ठ नागरिक प्रतिष्ठान की ओर से बुजुर्गों के लिए शुरू की गई सांसद हेल्थ कार्ड योजना में फॉर्म भरे। ये कार्ड केवल 60 साल के ऊपर के वरिष्ठ नागरिकों के लिए है। इस योजना में कार्ड धारक को संबंधित हॉस्पिटल, पैथोलॉजी, फार्मेसी में 20 से 60 प्रतिशत तक की छूट मिलेगी। वरिष्ठ नागरिकों को इससे दवा के खर्च में राहत मिलेगी। मंडल के रमेश जांगड़े, कैप्टन प्रभाकर विंचुरकर, किशोर कहाते, भास्कर गावंडे, सुभाष मराठे, नामदेव शिंगने, वासुदेव खड़से, जगन्नाथ भोयर, मनोहर दुरुगकर, विजय नावकरकर, प्रमोद अंजनकर, लक्ष्मीकांत जुमड़े, भालचंद्र सबल, काशीनाथ चौधरी, गंगाधर पाटणकर, सूर्यभान चरडे, हरिभाऊ कालेकर, गंगाधर पाटनकर आदि ने इस कार्यक्रम के लिए विशेष परिश्रम किए। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय सुबह 10 से लेकर शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।